Hi friends, welcome to my Dvija. Breast pain in pregnancy. क्या आप लोग प्रेग्नेंट हो और आपको ब्रेस्ट के ऊपर सेंसिटिविटी, पेन, थोड़ा सा रेडनेस, थोड़ा सा ब्लूइश वेन्स जैसा कुछ तो भी, एनलार्जमेंट, हेवीनेस, निपल के आसपास छोटे छोटे boils, sensitivity and yes pain, इसमें से अगर कुछ भी फील हो रहा है तो ये पर्टिकुलर वीडियो आपके लिए है। ये एंड तक ज़रूर देखना। इसमें हम लोग जानेंगे breast pain in pregnancy right from जब से कंसीविंग हुआ है तभी से लेके ड्यू डेट तक, उसकी वजह क्या है, उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, कुछ remedies है क्या, and yes how to go about it. Let's get started. कुछ बहुत सिंपल चीज़ है, ब्रेस्ट पेन ये उतना ही अलग अलग होता है जैसे ब्रेस्ट अलग अलग होता है। सो, हर लड़की के केस में उसका ब्रेस्ट साइज अलग है, ब्रेस्ट का शेप अलग है, निपल का साइज अलग है, निपल के साइड के ब्राउन एरिया का साइज अलग अलग है। Exactly same way breast pain होना ये कितना कॉमन है, ऑलमोस्ट 70 टू 80% प्रेग्नेंट लड़कियों को ब्रेस्ट में पेन होता है pregnancy में। बट ब्रेस्ट पेन कैसे होता है ये बहुत डिफरेंट डिफरेंट है। किन लोगों को दोनों ब्रेस्ट में एट ए टाइम पेन होता है, किन लोगों को एक ब्रेस्ट में पेन होता है एक में नहीं होता, किन लोगों का ब्रेस्ट का साइज चेंज हो जाता है, राइट अलग साइज में, लेफ्ट अलग साइज में, किन लोगों को ब्रेस्ट के मतलब निपल के साइड का एरिया डार्क ब्लैक हो जाता है, निपल्स थोड़े से बाहर आ जाते हैं, किन लोगों को निपल के साइड के एरिया में छोटे छोटे बॉइल्स आ जाते हैं। Everything is normal. Now understand ये कब से होगा। बेसिकली ब्रेस्ट पेन ये इसके लिए हो रहा है because आपका ब्रेन सोच रहा है कि आपके पेट के अंदर एक बच्चा बढ़ रहा है, एक फनी टर्म अगर बोले तो एक हंग्री बच्चा बढ़ रहा है जो जब भी पैदा होगा तभी उसको बहुत भूख लगेगी, तो उसका भूख सैशिएट करने का तैयारी आपका बॉडी उस दिन से शुरू कर देता है जिस दिन आप लोगों ने कंसीव किया। इनफैक्ट आपको पता भी नहीं है आप प्रेग्नेंट हो, फिर भी ब्रेस्ट पेन होने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो जैसे ही कंसीविंग हो गया आपके ब्रेस्ट का प्रिपरेशन चालू हो जाता है टूवर्ड्स ब्रेस्ट फीडिंग। तो ये चीज़ होता क्या है, ये ब्रेस्ट है, ये वो ब्रेस्ट है जो नॉन प्रेग्नेंट लड़की का है। ये सिंपल ब्रेस्ट जैसे मेरा है, I am not pregnant. ये जो है ये उसका ब्रेस्ट है जिसने कंसीव कर लिया है। सो, ये ब्रेस्ट के अंदर सारे ग्रैन्युलर्स बन गए हैं, ये सब चीज़ें तैयार हो जाती है, फिर इसके अंदर दूध जमा होगा और फिर वो दूध ऑब्वियसली इस पाइपलाइंस के थ्रू निपल के द्वारा बच्चे को मिलेगा। बट ये सारा प्रिपरेशन शुरू होगा राइट फ्रॉम बिगिनिंग। तो पहले तीन महीने में ब्रेस्ट के ऊपर टच करने के बाद सेंसिटिविटी होना, बहुत बार अगर किसी को बहुत पीक पेन है तो नहाने के बाद टॉवेल से ड्राई करते वक्त भी दर्द हो सकता है। कुछ लोगों को इनर वेयर्स पहनने में तकलीफ होता है। अगर आपको वैसे हो रहा है तो रात के समय में ब्रा नहीं पहना तो भी चलेगा, थोड़ा सा you can experience it and feel little more lighter. Next चीज़, बहुत सारे लोगों को जब भी आपके लाइफ पार्टनर आपको टच करते हैं ब्रेस्ट के ऊपर तभी सेंसिटिविटी पेन होता है। अगर आपको ऐसा होता है तो आपको उनको बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको इस टाइप का सेंसिटिविटी पेन हो रहा है, so that they are aware about it, बाकी कुछ नहीं। नेक्स्ट uh, थिंग, इसी दौरान आपको निपल और निपल के साइड के ब्राउन एरिया में डार्कनिंग, ब्लैक पिगमेंटेशन ये होना भी नॉर्मल है। Next thing, the enlargement of breast. So breast थोड़ा एनलार्ज होना, ब्रेस्ट का शेप थोड़ा सा चेंज होना नॉर्मल, ये इस डेवलपमेंट की वजह से है। ये सब कुछ हो क्यों रहा है? Because bundle of hormones आपके बॉडी में रिलीज हो रहा है, ताकि आपका pregnancy और आपका बच्चा, इनका ग्रोथ, इनका प्रोग्रेस बहुत पॉजिटिवली हो सकता है। एक बार पहले तीन महीने हो गए कि कुछ और चीज़ें चालू हो जाती है, जैसे फोर्थ मंथ के बाद बहुत सारी लड़कियों को निपल के साइड का जो ब्राउन एरिया है वहाँ पे छोटे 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 ग्रैन्यूल्स की तरह कुछ ऑब्जर्व हो सकता है। बेसिकली they are, एकदम लोकल टर्म में बताना हुआ तो they are like oil pockets. वो उस एरिया को लुब्रिकेट रखते हैं और जिससे मिल्क का मिल्क का फ्लो और ब्रेस्ट फीडिंग को स्मूथली सेट करने में हेल्प होता है। याद रखो, कोई भी सिम्टम हर एक को होने का कंपल्शन नहीं है। कुछ चीज़ें किसी को होती है, कुछ चीज़ें किसी को नहीं होती और किसी को कुछ भी नहीं होता है। So both ways is absolutely normal. Fifth month के बाद आपको कुछ चीज़ें ऑब्जर्व हो सकती है कि जब भी आप नहा रहे हो या निपल का मसाज कर रहे हो तभी निपल में से कुछ लीक होता है जिसको कोलेस्ट्रम बोलते हैं, जिसको प्री मिल्क भी बोलते हैं। ये आपके बच्चे के लिए गोल्डन मतलब सोने की खान है। ये इतना भारी भरकम वर्ड मैंने क्यों यूज़ किया? Because ये आपके बच्चे के लिए उतना ही ज़्यादा अच्छा है। किन किन प्रेग्नेंट लोगों को डाउट होता है कि ये अभी लीक हो रहा है तो मेरे बच्चे को कम तो नहीं पड़ जाएगा, अभी ख़त्म तो नहीं हो जाएगा, ऐसे होगा। Because आप लोग मसाज कर रहे हो तो कभी कभी वो थोड़ा सा प्री मिल्क लीक हो जाता है। Don't worry, इससे बाहर जाने के बाद कपड़े ख़राब नहीं होंगे, एम्बेरसमेंट नहीं होगा। ये थोड़ा सा ही लीक होता है एंड which is manageable. इसमें टेंशन या प्रेशर लेने वाला कोई चीज़ नहीं है। कुछ लोगों को अगर बहुत ज़्यादा लीक हो रहा है तो आप लोगों को निपल पैड्स मिलते हैं जो आपको मार्केट में मिल जाएंगे, my dvija के साइट पे भी मिल जाएंगे। वो आप लोग ब्रा के अंदर रख सकते हो जब भी आप लोग बाहर जा रहे हो तभी।
ओके, नेक्स्ट, किन किन लोगों को कुछ और दो चीज़ें फील हो सकती है, स्पेशली आपका सेकेंड ट्राइमेस्टर ख़त्म होते होते और थर्ड ट्राइमेस्टर के बिगिनिंग में, मतलब approximately fifth month to eighth month इस ड्यूरेशन के आसपास वेरिकोज वेन्स जैसे दिखते हैं, जैसे ग्रीन ब्लू ऐसे प्रॉपर वेन्स भी दिख सकते हैं with enlarged breast, so that is also common. यही ड्यूरेशन है जहाँ पे कभी-कभी आपको स्ट्रेच मार्क्स भी दिखेंगे इस एरिया में, तो आप लोग को ध्यान रखना है अगर स्ट्रेच मार्क्स है ऐसे लग रहा है। इनफैक्ट my dvija में जो हम लोग एंटीनेटल ट्रेनिंग लेते हैं, मतलब हम लोग कपल्स को ट्रेन करते हैं ऑनलाइन लाइव, हम लोग उनको स्टार्टिंग से ही बोलते हैं कि ब्रेस्ट, स्टमक और हिप्स, इन तीन जगहों पे प्रेफरेबली स्टार्टिंग से ही ऑलिव ऑयल लगाओ। ऑलिव ऑयल काफ़ी हद तक आपके स्ट्रेच मार्क्स को कम कर देगा, सो, उससे आपके स्ट्रेच मार्क्स काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे and you will feel better. उसके बाद जैसे ही आप लोग ड्यू डेट के आसपास जाते हो वैसे ब्रेस्ट और भी हेवी होना, बल्कि होना, this is common because third trimester ये वो टाइम है जब भी ये सारे चीज़ों में दूध प्रॉपरली फिल होना शुरू हो जाता है, because तभी आपका बॉडी तैयारी कर रहा है टूवर्ड्स डिलीवरी। तो अभी बॉडी को पता है कि अभी मुझे पैदा हो जाने के बाद बच्चे को दूध पिलाना है, तो उसके लिए कितना दूध चाहिए उस हिसाब से बॉडी अपना तैयारी शुरू कर देता है। So heaviness, bulky breast, sometimes uncomfortable. अगर आप में से कोई एक्सरसाइज करते हो, एक्सरसाइज करते वक्त हाथ ऊपर नीचे करने के बाद भी अगर आपको सेंसिटिविटी या बल्कीनेस की वजह से तकलीफ हो रहा है, आप लोग स्पोर्ट्स ब्रा के ऊपर शिफ्ट हो सकते हो, तो आपको काफ़ी हद तक कंफर्ट मिलेगा। Okay, last but not the least, अगर आपको ब्रेस्ट के ऊपर बॉइल्स आ जाए या बहुत ज़्यादा खुजली हो, सीवियर ड्राइनेस हो कि आपको सहन ही नहीं हो रहा है, आपको बर्निंग जैसा सेंसेशन हो रहा है, तो फिर एक बार डॉक्टर को दिखा दो। नहीं मुझे इतना भी ज़्यादा नहीं हो रहा है कि डॉक्टर के पास जाना है, बट यस मुझे खुजली आ रहा है, इचीनेस है, थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन है, सेंसिटिविटी पेन है, तो कोई होम रेमेडी है क्या? Yes, let's talk about home remedies. First home remedy which is very good, जो आप लोग पूरे नौ महीने में कभी भी यूज़ कर सकते हो, एक जो मैंने बोला olive oil. Olive oil is a very good thing जो प्रीफरेबली आपको अप्लाई करते रहना है, तो आपकी स्किन के ऊपर स्ट्रेच मार्क ज़्यादा नहीं आएंगे, ड्राइनेस काफ़ी हद तक कम हो जाएगा और खुजली भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। अगर आपके निपल और निपल के साइड के एरिया में ड्राइनेस है, then there is a cream called as Dvija nipple softener, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। It's a natural product, घर पे बनता है, शिया बटर से बनता है, तो वो आपके निपल और निपल के साइड के एरिया का हेल्थ बहुत अच्छा रखता है। प्रीफरेबली वो चीज़ हर प्रेग्नेंट लड़की के पास चाहिए और वो आपको अप्लाई करते रहना है, तो डिलीवरी के बाद आपको उस जगह में ड्राइनेस कभी भी फील नहीं होगा।
नेक्स्ट थिंग, अगर आपको सीवियर पेन हो रहा है, बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, तो फिर आप लोग आइस पैक लगा सकते हो। ब्रेस्ट के ऊपर आइस पैक लगाने से आपको काफ़ी हद तक आराम मिलेगा and you will feel better. Next remedy, अगर आप लोग हॉट वाटर मतलब गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के वो पानी अगर ब्रेस्ट के ऊपर पोर कर सको तो आपको काफ़ी हद तक आराम मिलेगा, स्पेशली पेन और बल्कीनेस की वजह से जो डिस्कम्फर्ट होता है वो कम करने के लिए। नेक्स्ट थिंग, आप लोग जेंट्स का सॉक्स ले सकते हो, उसमें करीब आधा किलो रॉ राइस चावल डाल दो, उसको ऊपर से गांठ बांध दो और उसको अगर आप लोग माइक्रोवेव में एक मिनट के लिए गर्म करते हो तो आप लोग उससे भी ब्रेस्ट का थोड़ा सा सेक कर सकते हो। उससे भी आपको काफ़ी हद तक जो सोरनेस है, मतलब जो थोड़ा सा सूजन की जैसे आपको फीलिंग आ रहा है, वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। कुछ लोगों को पेन थोड़ा सा प्रोट्रूडिंग पेन होता है, मतलब आपके निप्पल से लेके ऐसे अंडर आर्म्स की तरफ ऐसे पेन जा रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे कोई चक्कू चला रहा है ब्रेस्ट के ऊपर, ऐसे पिंचिंग पेन हो रहा है, उसको भी ये सारे remedies आपको काफ़ी हद तक हेल्प करेंगे। प्लीज़ चेक करो कि आप लोग पहले तीन महीने में यूजुअली बोलते हैं कि कभी गलती से पेट के ऊपर भी सो जाओ तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, बट अगर आपको ब्रेस्ट सेंसिटिविटी पेन बहुत ज़्यादा है तो आपको आपके सोने का पोजीशन चेक करना पड़ेगा। प्रीफरेबली सीधे सो या एक साइड में सो जहाँ पे ब्रेस्ट के नीचे आप कोई सॉफ्ट कुशन रख सकते हो, इससे आपका breast pain pregnancy में काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। So all of you pregnant ladies, अगर आपको pregnancy में मुझसे ट्रेन होना है, ये एक क्वेश्चन हुआ। My dvija का टारगेट है कि हर एक्सपेक्टिंग मदर और हर एक्सपेक्टिंग कपल अपना journey towards becoming a parent बहुत कॉन्फिडेंट, बहुत पीसफुल और बहुत पॉजिटिवली लीड करे, और my dvija उसमें आपके साथ है। अगर आपको मुझसे ट्रेन होना है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए या visit कीजिए W W W dot my dvija dot com. हम लोग ट्रेन करते हैं live at Pune, Pimpri and Mumbai, और हम लोग ऑनलाइन ट्रेन करते हैं उन सारे कपल्स को जिनको कॉन्फिडेंट बनना है और आप लोग वर्ल्ड में जहाँ कहीं पे भी रहते हो। Let's get in touch and let's build a more positive and more confident parents world, और rather I can say new parents world. Thank you so much all of you. अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करना, लाइक करना और नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसके ऊपर पक्का क्लिक करना। Thank you so much all of you. Have a great time and bye.